नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन भी प्रेस कर दीजिए। पिछले वीडियो में हम लोगों ने ये 18 सितंबर 2024 को जो एस का पेपर हुआ था प्रयागराज डिवीज़न में, इसका फर्स्ट पार्ट हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग इसका सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कन्वेंशनल लोको में लोको ट्रांसफार्मर की कूलिंग व्यवस्था क्या है? तो ये होती है O F A F. O F मतलब ऑयल फोर्स्ड और ए एफ मतलब एयर फोर्स्ड। इसमें ऑयल को भी फोर्सली भेजा जाता है और ब्लोअर द्वारा इसको ठंडा किया जाता है। ओ एन ए एन का मतलब हुआ oil natural air natural. O N A F का मतलब हुआ oil natural air forced. Next है डब्ल्यू ए जी सेवन बोगी में बोगी फ्रेम और व्हीकल बॉडी के बीच में सस्पेंशन को क्या कहा जाता है? तो ट्रैक और बोगी फ्रेम के बीच में जो सस्पेंशन होता है वो प्राइमरी सस्पेंशन है, और बोगी फ्रेम और व्हीकल बॉडी के बीच में जो होता है उसको हम सेकेंडरी सस्पेंशन कहते हैं। नेक्स्ट है W A G seven bogie में सेंटर पिवट के करीब में जो दो साइड बेयरर होते हैं उस पर कितना परसेंट लोड हो रहता है और जो बाहर की तरफ होते हैं उन पे कितना होता है। तो जो पास वाले होते हैं उन पे सिक्सटी परसेंट लोड होता है और जो बाहर वाले होते हैं उन पे फोर्टी परसेंट का लोड होता है। नेक्स्ट है कन्वेंशनल लोको में सिंगल फेज एसी को Three Phase एसी में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? तो सिंगल फेज एसी को Three Phase एसी में या तो आरनो चेंज करता है या एसआईवी चेंज करता है। आरएसआई एसी को डीसी बनाता है, एसएल जो डीसी के रिपल्स बच गए हैं उनको और स्मूथ करता है, और टीएफपी ट्रांसफार्मर के तेल को रेडिएटर में पहुंचाने का काम करता है। कन्वेंशनल लोको में सिंगल फेज एसी को डीसी में कौन परिवर्तित करता है? अभी बात हुई आरएसआई यानी सिलिकॉन रेक्टिफायर। नेक्स्ट है W A P four bogie किस टाइप की है? तो ये जो डब्ल्यू ए पी फोर है ये होती है flexi coil bogie. A P one A P four flexi coil है, ए जी फाइव और ए एम फोर ट्राई माउंट है और ए जी सेवन हाई एडिशन है। नेक्स्ट है किस प्रकार के लोको में ट्रैक्शन मोटर में वेरिएबल वोल्टेज और वेरिएबल फ्रीक्वेंसी द्वारा कंट्रोल किया जाता है? तो ये Three Phase लोको में होता है और ऑप्शन में जो Three Phase लोको है वो डब्ल्यू ए जी नाइन है, बाकी सारे कन्वेंशनल है। नेक्स्ट है एस एस जीरो फाइव किससे संबंधित है? तो एस एस जीरो फाइव जो है वो होटल लोड से संबंधित है। हार्मोनिक फिल्टर का होता है S S zero four, brake system का होता है एस एस टेन और फायर डिटेक्शन का होता है एस एस फिफ्टीन।
नेक्स्ट है डब्ल्यू ए पी फाइव लोको में बोगी की व्यवस्था है, तो ए पी फाइव होता है आपकी बोबो। नेक्स्ट है डब्ल्यू ए जी नाइन लोको में एम सी बी हंड्रेड का स्थान क्या है? तो ये बैटरी चार्जर की इनपुट एम सी बी है और ये एच बी टू में या तो साइड में होती है या ऊपर की तरफ लगी होती है। नेक्स्ट है डब्ल्यू ए जी नाइन लोको में एम सी पी ए का स्थान, तो ये न्यूमेटिक पैनल के पास होता है। इसका आंसर हो जाएगा option D. W A G nine loco में कांस्टेंट स्पीड के लिए किस बटन को दबाना होता है? तो बी पी सी एस को। बी पी पी बी से पार्किंग ब्रेक लगाते हैं, B P V R vigilance reset करने के लिए पुश बटन है और B L H O hotel load के लिए बटन लीवर है। नेक्स्ट है sub system F eleven zero three P two, ये किस सब सिस्टम का है? ये सब सिस्टम इलेवन होता है ऑक्सिलरी क्यूबिकल वन के लिए और ऑक्सिलरी क्यूबिकल टू के लिए होता है सब सिस्टम ट्वेल्व। नेक्स्ट है मादक पेय लेने के संबंध में निर्देश जी आर के किस नियम में है? तो जी आर टू पॉइंट ज़ीरो नाइन में। नेक्स्ट है ओ एच ई का सबसे छोटा खंड जिसको मैनुअली रूप से अलग किया जा सकता है तो उसको बोलते हैं एलिमेंट्री सेक्शन। फीडिंग जोन वो होता है जहाँ से स्टेट से सप्लाई हमको मिलती है और दो फीडिंग जोन जहाँ पर आपस में मिलते हैं उसको सेक्टर बोलते हैं, जहाँ पे न्यूट्रल सेक्शन होता है। यानी एक फीडिंग पोस्ट से दूसरे फीडिंग पोस्ट के बीच में हमारा क्या लगा होता है? एसपी, और फीडिंग पोस्ट और एसपी के बीच में हमारा होता है एसएसपी यानी सब सेक्टर पोस्ट। नेक्स्ट है ट्रैक की केंद्र रेखा से संरचना के निकटतम चेहरे के बीच की दूरी को इम्प्लांटेशन कहते हैं। अगला है लोको आउटेज का क्या अर्थ है? तो लोको आउटेज का अर्थ होता है engine hour for traffic use upon 24 hours. Option A हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है लोको पायलट की सतर्कता जांचने के लिए कौन सा उपकरण है? तो वीसीडी है। नेक्स्ट है टीएलसी या पावर कंट्रोल का मूल कर्तव्य क्या है? तो इसमें चालन शक्ति व्यवस्था करना, रनिंग स्टाफ का मार्गदर्शन करना, रख रखाव के लिए लोको से होम सेट की योजना बनाना, ये तीनों काम है, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है महिला रेलवे कर्मचारी कितने दिन के लिए मैटरनिटी लीव ले सकती है? तो 180 डेज के लिए ले सकती है। नेक्स्ट है डीम्ड सस्पेंशन के लिए कौन सा फॉर्म यूज होता है? तो डीम्ड सस्पेंशन के लिए होता है एस एफ टू। ये स्टैंडर्ड फॉर्म का भी एक वीडियो है हमारे चैनल पे, वहाँ से आप देख सकते हैं डिटेल में। नेक्स्ट है पास पीटीओ के अगर आप दुरुपयोग करते हैं तो रेलवे कर्मचारी पर मैक्सिमम कितना जुर्माना लगाया जा सकता है? तो उसको डिसमिस किया जा सकता है। नेक्स्ट है क्रू लिंक किस आधार पर तैयार किया जाता है? तो वर्किंग टाइम टेबल के आधार पर उसको तैयार किया जाता है। एक कर्मचारी का डीए प्रतिशत क्या है? यदि वो 12 घंटे मुख्यालय से बाहर रहता है तो वो 100 परसेंट होता है। यहाँ पे ये जानिए अगर जीरो से सिक्स आवर तक वो हेडक्वार्टर से बाहर रहता है तो उसको थर्टी परसेंट मिलता है टीए, और सिक्स टू ट्वेल्व आवर्स तक अगर वो मुख्यालय से बाहर है तो उसको सेवेंटी परसेंट मिलता है, और ट्वेल्व आवर्स से ट्वेंटी फोर आवर्स तक अगर वो मुख्यालय से बाहर है तो उसको हंड्रेड परसेंट टी ए मिलता है।
प्रस्थान स्टेशन पर सवारी गाड़ी का ब्रेक पावर परसेंट कितना होना चाहिए? हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। नेक्स्ट है बी क्लास के ओडीसी वाली गाड़ी की मैक्सिमम स्पीड, तो बी क्लास के ओडीसी की स्पीड फोर्टी के एम पी एच होती है। ए क्लास की जो ओडीसी होती है वो सेक्शनल स्पीड में चलती है और सी क्लास की जो ओडीसी होती है वो ट्वेंटी फाइव के एम पी एच पे चलती है। गेटमैन से प्राइवेट नंबर एक्सचेंज ना होने पर स्टेशन मास्टर द्वारा लोको पायलट को कौन सा अधिकार पत्र जारी करना चाहिए? तो उसको कासन ऑर्डर जारी करता है और कासन ऑर्डर का फॉर्म होता है टी फोर जीरो नाइन यानी टी चार सौ नौ। जो ये T A four zero nine है
ये नील कासन के लिए होता है।
T three sixty nine three B ये खराब सिग्नल को ऑन की स्थिति में पार करने के लिए होता है और टी एट ज़ीरो सिक्स ये, ये शंटिंग आर्डर के लिए होता है। नेक्स्ट है माल वाहन तथा कोचिंग वाहन में फ्लैट टायर की अनुमत सीमा, तो गुड्स में सिक्सटी एम एम है और पैसेंजर में ये होती है फिफ्टी एम एम। नेक्स्ट देखिए वही क्वेश्चन आ गया कि शंटिंग के लिए कौन सा अधिकार पत्र है, तो टी एट ज़ीरो सिक्स। नेक्स्ट है ऑटोमेटिक सिग्नल में ऑन स्थिति में मिलने पर लोको पायलट को रात में कितने समय रुकने के बाद उसे पार करना है, तो दिन में एक मिनट है और रात में दो मिनट है। ब्लॉक सेक्शन में गाड़ी और अवरोध के बीच का अंतर कितने मीटर से कम होने पर उसे एवर्टेड कोलिजन माना जाएगा, तो इसका आंसर है 400 मीटर। नेक्स्ट है गेट सिग्नल की पहचान के लिए क्या मार्कर लगा होता है, तो खंबे पे आपको जी मार्कर का प्लेट लगा रहता है, येलो पे ब्लैक कलर का। नेक्स्ट है कॉलिंग ऑन सिग्नल किस रोग सिग्नल के नी-, नीचे नहीं लगाया जा सकता है, तो लास्ट स्टॉप सिग्नल जो है उसके नीचे नहीं लगाया जा सकता है। और जो हमारा शंट सिग्नल होता है वो हमारे फर्स्ट स्टॉप सिग्नल के नीचे नहीं लगाया जा सकता है। नेक्स्ट है ऑटोमेटिक ब्लॉक सिस्टम में डबल लाइन पर सिंगल लाइन की कार्रवाई के समय गलत लाइन से जाने पर लोको पायलट को कौन सा प्रस्थान प्राधिकार दिया जाएगा, तो इसमें हो जाएगा नन ऑफ दीज, क्योंकि टी फाइव हंड्रेड इलेवन ये सिग्नल रहित लाइन से गाड़ी चलाने के लिए है। टी सी चौदह सौ पच्चीस और टी डी चौदह सौ पच्चीस क्या है, पेपर लाइन क्लियर टिकट है for up and down train. T N नौ सौ बारह क्या है, ये ऑटोमेटिक सिग्नल को ऑन में पार करने का प्राधिकार है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज. इस समय जो यूनिफाइड एस आर आया है उसके हिसाब से इसमें टी नौ सौ बारह दिया जाएगा। खाली स्थिति में कोचिंग स्टॉक की रेल स्तर से अधिकतम बफर ऊंचाई ये कितनी होती है, तो ये होती है eleven zero five M M. Next है एल एच बी कोच की मैक्सिमम स्पीड क्या है, तो वन सिक्सटी के एम पी एच होती है। नेक्स्ट है हार्ट एक्सेल किस बोगी भाग में खराबी के कारण होता है, तो बेयरिंग में खराबी के कारण हार्ट एक्सेल होता है। नेक्स्ट है डिजास्टर मैनेजमेंट अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया, तो ये है 23 दिसंबर 2005 में इसको पारित किया गया है, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है जी आर सिक्स पॉइंट जीरो थ्री किससे संबंधित है, तो ये प्रोटेक्शन ऑफ ट्रेन से संबंधित है।
फिर है पहला घंटा जो किसी भी दुर्घटना में बचाव के लिए महत्वपूर्ण होता है उसको हम बोलते हैं गोल्डन आवर। इस पहले घंटे में हम जितने घायलों को जल्दी से जल्दी रेस्क्यू कर सकते हैं उतने लोगों की हम जान बचा सकते हैं, इसलिए इसको गोल्डन आवर कहा जाता है। नेक्स्ट है दिन के समय मेडिकल वैन चलाने का समय क्या है? तो ट्वेंटी मिनट है, नाइट में थर्टी मिनट होता है। सिंगल एंट्री में मेडिकल वैन निकलने का टाइम बीस मिनट है और डबल एंट्री में मेडिकल वैन निकलने का टाइम पंद्रह मिनट है। नेक्स्ट है अनुशासनिक कार्रवाई के संबंध में बड़ी शास्त्र का आरोप पत्र यानी मेजर चार्जशीट के लिए कौन से फॉर्म का यूज़ किया जाता है? तो एस एफ जीरो फाइव का यूज़ किया जाता है। एस एफ इलेवन जो है वो माइनर पेनाल्टी के लिए होता है। किसी लोको पायलट के लिए एक पखवाड़े में अधिकतम कितनी ड्यूटी आवर्स होती है? तो एक फोर्टनाइट में उसको 104 आवर की ड्यूटी मैक्सिमम होती है। The displacement of contact wire with respect to the pantograph axis is called, इसको बोलते हैं स्टैगर, यानी इसमें वो जिगजैग टाइप का आपका ओ एच रहता है कि पेंटोग्राफ आपका एक जगह से ना घिसे, वो पूरे में घिसता रहे। नेक्स्ट है सी एम एस में आर ई एफ टी किसका कोड है? तो रिफ्रेशर ट्रांसपोर्ट का ये कोड है। फिर है इलेक्ट्रिक फायर बुझाने के लिए कौन सा अग्निशामक यूज़ किया जाता है? तो इलेक्ट्रिक फायर के लिए क्लास सी का यूज़ किया जाता है। जो क्लास ए का है वो लकड़ी के, कागज़ के, कपड़े को आग के बुझाने के लिए है। क्लास बी जो है वो गैस, तेल, पेंट के लिए है और जो क्लास डी होता है वो मैग्नीशियम, टाइटेनियम और सोडियम जैसे ज्वलनशील पदार्थों की आग को बुझाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए कितने हिंदी पाठ्यक्रम निर्धारित हैं? तो ये चार हैं, प्रबोध, प्रवीण, प्राज्ञ और पारंगत। फिर है क्षेत्र का के अंतर्गत आने वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं? तो ये बिहार हो जाएगा, पंजाब और चंडीगढ़ क्षेत्र खा में आते हैं। श्रेणी सी के कर्मचारी को किस पाठ्यक्रम में प्रशिक्षित किया जाना आवश्यक है? तो सी को प्रवीण किया जाना आवश्यक है। श्रेणी डी के लिए प्रबोध, सी के लिए प्रवीण और बी के लिए प्राज्ञ होना चाहिए। प्राज्ञ पास करने के लिए अवार्ड की जो राशि है वो क्या है? तो वो होती है ट्वेंटी फोर हंड्रेड। राजभाषा नियम के अनुसार कौन से राज्य क्षेत्र का के अंतर्गत आते हैं? तो यहाँ पे देखिए ये मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश ये का में आते हैं। यहाँ पे देखिए हरियाणा तो का में है लेकिन मिजोरम नहीं है, राजस्थान है लेकिन महाराष्ट्र नहीं है और गुजरात और मेघालय ये दोनों का में नहीं है, इसलिए इसका ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। क्षेत्र खा के तहत वर्गीकृत केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो खा में ये चंडीगढ़ आएंगे और दमन दीव यानी ए एंड बी दोनों हो जाएगा। अंडमान निकोबार ये क्षेत्र का में आता है। नेक्स्ट है राजभाषा नियम कब पारित हुआ? तो राजभाषा अधिनियम 1963 में पारित हुआ, लेकिन राजभाषा नियम 1976 में पारित हुआ है। राजभाषा नियम एक राज्य को छोड़ के पूरे देश पर लागू है, वो राज्य कौन सा है? तो वो राज्य है तमिलनाडु। नेक्स्ट है रेल मंत्री राजभाषा रजत पदक की पुरस्कार राशि कितनी है? तो एट थाउजेंड है।
फिर है केंद्रीय हिंदी शिक्षण संस्थान किस मंत्रालय के अधीन है? तो ये गृह मंत्रालय के अधीन है। तो आज हम लोगों ने सी एल आई का जो क्वेश्चन हुआ था अभी 18 सितंबर को, उसको हम लोगों ने सॉल्व किया। आई होप आप लोगों के लिए आने वाले डिपार्टमेंटल एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होगा। कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.